हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे पेड़े की रेसिपी। ये पेड़े गेहूँ के आटे से बनाई है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे एक कप गेहूँ का आटा। आटे को ड्राई रोस्ट करेंगे तो बिना घी या तेल के हम इसे भुनेंगे। तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर भुनेंगे, जिससे कि आटे का कच्चापन खत्म हो जाएगा। लो फ्लेम पर भुनने से आटा जलता नहीं है और अच्छे से भुन जाता है। अभी हम इसे कलर चेंज हो जाने तक नहीं भुनेंगे। तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर भुनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच cornflour. घर में खाना खाने वाले नॉर्मल चम्मच के नाप से एक चम्मच cornflour लिया है। इसे भी मिक्स कर लेंगे आटे में और दो मिनट तक हम इसे मिक्स करते हुए भुनेंगे। यहाँ पे आटे में cornflour को अच्छे से मिक्स करके दो मिनट तक भून लिया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अभी आटा बहुत गर्म है तो इसे इसी तरह से भूनते रहेंगे। आधे मिनट तक हम इसे ऐसे ही भुनेंगे जिससे कि ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा। तो यहाँ पे आटा अब हल्का ठंडा हो गया है, गैस बंद है और इस समय हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच milk powder. Milk powder को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे गैस का फ्लेम बंद रखना है, नहीं तो milk powder की गुठलियाँ बन जाएँगी। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे मीठेपन के लिए पिसी हुई चीनी। आप इसकी जगह पे बूरा या देसी खांड भी डाल सकते हैं। चीनी के powder को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटे में यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब गैस का फ्लेम ऑन करके लो कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे घर की जो दूध पे जमती है वो मलाई। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच घर की फ्रेश मलाई डाली है और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए ये अभी बहुत ज़्यादा सूखा लग रहा है तो ज़रूरत के हिसाब से मैं इसमें दो चम्मच मलाई और डाल रही हूँ। मलाई के साथ थोड़ा सा दूध भी डाला है, जिससे कि ये बहुत ही दानेदार बन जाएगा और अच्छा बनेगा। अब हम इसे मिक्स करते रहेंगे। जैसे जैसे हम इसे मिक्स करते रहेंगे, ये भुरभुरा होने लगेगा और इसका कलर भी चेंज होने लगेगा। तो ये देखिए, हम इसे कंटिन्यू लगातार तब से भून रहे हैं। पाँच मिनट तक हम इसे लो फ्लेम पर ऐसे ही भूनते रहेंगे। तो अभी ये और भी ज़्यादा दानेदार होगा। तो लगातार चलाते हुए हम इसे भूनते रहेंगे।
तो इसी तरह से ये देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा भुरभुरा हो गया है और अब ये अच्छे से भून चुका है। तो इसमें डाल देते हैं आधा टेबल स्पून इलायची पाउडर, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और इसे मिक्स कर लेते हैं। इलायची के पाउडर को मिक्स करने के बाद गैस बंद कर देंगे और इसके बाद हम इसके पेड़े बनाएँगे। तो यहाँ पे ये देखिए ये इतना ठंडा हो गया है कि हम इसे हाथ से छू सकते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हल्का ठंडा होने पर ही हम इसके पेड़े बनाएँगे। तो यहाँ पे मैं इस पेड़े को कुकी कटर के शेप में बना रही हूँ। किसी भी शेप का कुकी कटर ले लीजिए और उसमें इसे अच्छे से भर दीजिए। भर के हमें दबाना है। दबाने के बाद हम इसे निकाल लेंगे और जिस शेप का कुकी कटर है उसी शेप का बन के निकल आएगा। आप इसे मुट्ठी में बंद करके गोल शेप का भी बना सकते हैं, जैसे पेड़े होते हैं आटे के। तो यहाँ पे एक बन गया है। इसी तरह से मैंने यहाँ पे सारे पेड़े बना के तैयार कर लिए हैं। गेहूँ के आटे के पेड़े खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, बनाने में कितना आसान है आपने देखा ही। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।